नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी हर साइज के ब्लाउज में Teera Ki Cutting हमें कैसे करनी है। तो देखिए, जैसे आप लोग बोल रहे हैं कि अगर हमारी लंबाई तेरह इंच की है तो हमें Teera Ki Cutting कैसे करनी है, तो यहाँ पे मैं आपको पूरा तीरे के ऊपर फोकस दूंगी कि हमें तीरा कैसे निकालना है और कैसे उसको जोड़ना है। और चेस्ट के हिसाब से भी हमें तीरा लेना है कि जब हमारी हैवी चेस्ट है तो हमें तीरा कितना लेना है। तो सबसे पहले जैसे कुछ लोग बोल रहे हैं कि कभी आप कपड़े को लंबाई में काटते हैं, कभी आप चौड़ाई में। तो देखिए, यहाँ पे जब आप कपड़े को सिलते हैं तो कपड़ा देखा जाता है कि कितना कपड़ा है। अगर कम कपड़ा है तो उसको हम लंबाई में भी काट सकते हैं, चौड़ाई में भी काट सकते हैं, वो आपके ऊपर है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि हमें कपड़ा लंबाई में ही काटना है कि चौड़ाई में। तो देखिए, सबसे पहले जैसे हमारे पास ये पीस है, तो ये एक मीटर पीस है और इसकी बाजू है तो वो करीब चौदह इंच की लंबाई मांग रहे हैं बाजू की। तो हमें कपड़े को देखना है कि कपड़ा किस तरीके का है। अगर हम यहाँ पे कपड़े की लंबाई देखेंगे तो ये लंबाई है इस तरीके से, इसकी लंबाई सत्रह इंच है। तो देखिए, यहाँ पे जैसे हम लंबाई देख रहे हैं तो यहाँ पे इसकी जो लंबाई है वो सत्रह इंच है। तो जब हम इसकी लंबाई सोलह इंच की रख रहे हैं, कस्टमर सोलह इंच की लंबाई मांग रहा है ब्लाउज की, तो सत्रह इंच की तो हमें चाहिए चाहिए कपड़े की लंबाई, क्योंकि हम उसमें अंदर वाली पट्टी लगा सकते हैं। जो ब्लाउज है उसके ऊपर हम देखते हैं कि ब्लाउज हमारा अच्छे से आ जाए। अगर हम कपड़े को देखेंगे कि हमें इसे लंबाई में काटना है तो फिर कपड़ा हमारा छोटा हो जाएगा। तो सबसे पहले हमें ब्लाउज को देखना है कि हमें कैसे निकालना है, कम कपड़ा है तो हमें कैसे निकालना है। वैसे जब हम दूसरे के ब्लाउज सिलते हैं तो कपड़ा उतना ही आता है, ये तो नहीं कि हम कपड़ा ज्यादा ले लें। तो देखिए, यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पे ये लंबाई है वो सत्रह इंच की है। अब जैसे ये कस्टमर का ब्लाउज है तो उसने कहा है कि मेरी लंबाई ज्यादा रखना, क्योंकि कोई कोई तो तेरह इंच की लंबाई पहनता है, कोई चौदह इंच की पहनता है और कोई बारह इंच की पहनता है। तो उसका तीरा हमें कैसे लगाना है तो वो भी मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि चेस्ट के हिसाब से तीरा लगाना है। जैसे लेडीज थोड़ी गट्टी है, छोटे टाइप की है, तो वो छोटा ब्लाउज पहन रही है, पीछे से यहाँ से इतना ऊंचा पहन रही है, तो इसमें तीरा हमें कैसे लगाना है। और उसका सीना भी भारी है, सीना उसका यहाँ तक आ रहा है, तो उसमें छोटा ही तीरा लगेगा। तो वो भी मैं आपको बताऊंगी कैसे लगाना है। तो सबसे पहले देखिए, जिन लोगों पे नाप लेना नहीं आता वो इस तरीके से ब्लाउज को रखेंगे, हुक नहीं लगाएंगे। यहाँ पे आपको हुक भी नहीं लगानी है और ब्लाउज को अच्छे से रखना है, क्योंकि आप लोग बोलते हैं कि हमें नाप लेना बताइए, तो आज मैं आपको नाप लेना भी बताऊंगी। तो देखिए, यहाँ पे हम चेस्ट ऐसे नापेंगे, तो इसकी जो चेस्ट है ब्लाउज की बीस इंच है, तो आगे का पल्लर बीस इंच, तो पीछे का भी बीस इंच, तो चालीस इंच का हो गया ब्लाउज हमारा, चालीस इंच की चेस्ट है। और देखिए, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, प्लीज मुझे सपोर्ट कीजिए। अब यहाँ पे देखिए, हम ऐसे करके गले को रखेंगे और फिर इसके शोल्डर नापेंगे। तो इसके जो शोल्डर हैं वो साढ़े नौ इंच हैं, तो हम दस इंच के रखेंगे, तो दस इंच का ऐसे आधा करेंगे तो पांच इंच आएगा। ये हो गया चेस्ट शोल्डर, ये दो चीज जरूरी है। अब हम लंबाई नापेंगे, यहाँ से हमें लंबाई नापनी है। तो देखिए, इसकी जो लंबाई है वो चौदह इंच की है।
तो जब हमारी यहाँ पर सत्रह इंच की लंबाई है तो हम आराम से निकाल लेंगे। अब हम इसके लिए क्या करेंगे, इसको ऐसे नहीं देखना कि हमें इसे लंबाई में काटना है, क्योंकि एक मीटर कपड़ा है, फिर बाजू भी वो लंबाई में ज़्यादा मांग रहे हैं। यहाँ पे देखिए हम पहले अपनी चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे बीस इंच आ रहा है। अब देखिए यहाँ पे कपड़ा है वो डबल है। देखिए पहले आपको कपड़े को डबल करके रखना है इस तरीके से। और मैं तो आपको हमेशा आसान और सरल तरीका बताती हूँ, सबसे पहले आपको आसानी से समझाना। तो यहाँ पे देखिए हमारी जो चेस्ट बीस थी ना, आगे का पल्ला, तो बीस पे निशान लगा ली। अब हम यहाँ पे तीन इंच लेंगे सिलाई के लिए। ये हमने तीन इंच ले लिया सिलाई के लिए। अब यहाँ से हम इसको अलग करेंगे। देखिए कुछ लोग पूछ रहे हैं कि हमें तेरह इंच पे ही निशान लगाना है तीरे का, तो देखिए ऐसा कुछ नहीं है। तेरह इंच पे तो एक आसान और सरल तरीका है। अगर आप तेरह इंच पे निशान लगाते हैं तो आपका तीरा कभी ऊपर की साइड नहीं जाएगा। अगर आप लोग बोल रहे हैं कि मेरी जो ब्लाउज की लंबाई है वो बारह इंच की है तो मैं तीरे का निशान कैसे लगाऊं, तो देखिए यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि आपकी अगर लंबाई तेरह इंच की है तो आपको निशान कैसे लगाना है। तो सबसे पहले मैं आपको यही बताती हूँ कि अगर आपकी लंबाई तेरह इंच की है तो देखिए यहाँ पे हम पहले आपका जो सवाल है उसका जवाब देंगे। तो यहाँ पे देखिए पहले हमें यहाँ पे डेढ़ इंच लेना है, ये डेढ़ इंच ले लिया हमने तुरपाई के लिए। अब हमें लेना है यहाँ पे लंबाई अपनी तेरह इंच। यहाँ पे हमने तेरह इंच लंबाई ले ली, ठीक है। और अब हम देखिए इसको ऐसे करके डबल कर लेंगे, इस तरीके से हमने इसको डबल कर लिया। अब देखिए यहाँ पे जैसे हमारे शोल्डर दस इंच के थे तो हमने यहाँ पे पाँच इंच ले लिया। आरोमल हमने यहाँ पे चेस्ट के हिसाब से हमें आरोमल लेने हैं। जैसे हमारी चालीस चेस्ट है तो हमने यहाँ पे छः इंच पे निशान लगा लिया। अगर बत्तीस चेस्ट है तो हम यहाँ पे साढ़े पाँच इंच के आरोमल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको तीरे के ऊपर ही आपको बता रही हूँ। तो वैसे मैं बीच बीच में आपको बताती रहूंगी कि शोल्डर और आरोमल कैसे लेने हैं, क्योंकि अगर हमें डीप गला बनाना है तो हमें शोल्डर भी कम लेने हैं, पाँच इंच के ही रखने हैं। जैसे बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस चेस्ट में भी पाँच इंच के रखने हैं। तो यहाँ पे जैसे हमने तेरह इंच की ये लंबाई ली और ये हो गया हमारा पीछे का। आगे का हमारा जैसे कपड़ा बचा हुआ है, ये लंबाई में ज्यादा है तो हम इसको डबल तीरा भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे पूरा फोकस मेरा तेरह इंच की लंबाई पे रहेगा। ब्लाउज अगर आप तेरह इंच का बना रहे हैं तो उसमें तीरा हम कैसे लगाएंगे, तो हम यहाँ पे देखिए दो इंच की तो गले की चौड़ाई ले रहे हैं। चौड़ाई आपको ज्यादा नहीं लेनी है, दो इंच की लेनी है। अगर आप अच्छे से बना लेते हैं ब्लाउज तो ढाई इंच की चौड़ाई रख सकते हैं। और देखिए किसी ने बोला है कि साड़ी का कपड़ा हमारा कम है तो उसमें हम पाइपिंग कैसे लगाएं, तो देखिए अस्तर वाला जो कपड़ा बचता है ना उसकी आप अंदर वाली पट्टी लगा सकते हैं। जैसे मैं हमेशा आपको बताती हूँ कि अस्तर की पट्टी इस तरीके से लगाई जाती है, इसका भी वीडियो मैंने बनाया है। तो प्लीज आप पहले चैनल में देखें, मैंने हर तरीके से आपको ब्लाउज बनाना सिखाया है, फिर भी आप लोग बोलते हैं कि स्टिचिंग नहीं बताई। तो चैनल में तो देखें आप पहले कि किस किस तरीके से मैंने गले की पाइपिंग बताई है आपको। मेरी कोशिश यही रहती है कि आप लोग अच्छे से सीख जाएं। तो यहाँ पे देखिए अस्तर वाली जो मेरी पट्टी है ना, तो कपड़ा कम है तो हम अस्तर वाली पट्टी लगा सकते हैं और डोरी भी अस्तर की बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जैसे मैंने पीछे का पल्ला तैयार कर लिया, अब हम जैसे इसको कटिंग नहीं करेंगे, ऐसे ही हटा देंगे, क्योंकि इसकी लंबाई हमें ज़्यादा रखनी है, ब्लाउज की लंबाई हमें ज़्यादा रखनी है। तो देखिए ये हमारा जैसे पीछे का हो गया तेरह इंच, तेरह इंच की लंबाई। तो जैसे मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच ये तुरपाई के लिए रखा और तेरह इंच की ये मेरी लंबाई होगी, ठीक है। अब हमारे पास ये कपड़ा बचा हुआ है तो इसका भी हम गला छः इंच का रखेंगे लंबाई में, छः इंच का हमने गला रखा लंबाई में इस तरीके से। और आरुमल चेस्ट के हिसाब से लेंगे, जैसे बत्तीस चेस्ट है तो साढ़े पाँच इंच आरुमल और चालीस चेस्ट है तो छः इंच, इस तरीके से ऐसे करके हमारे आगे और पीछे के दोनों आरुमल हो गए। अब तीरे की बात करें, अब देखिए तेरह इंच की लंबाई है तो चेस्ट जैसे हमारी हैवी है, चालीस चेस्ट है तो तेरह इंच की लंबाई रख रहे हैं हम। तो हम क्या करेंगे, क्योंकि सीना हमारा भारी है और लेडीज गट्टी है, तो हम यहाँ पे देखिए तेरह इंच पे ये निशान लगा लेंगे, क्योंकि अगर हम तीरे का निशान बारह इंच पे लगा रहे हैं तो फिर हमारी जो चेस्ट है वो नीचे की साइड जाएगी, फिर हमारा तीरा ऊपर की साइड आएगा। तो अब देखिए मैंने यहाँ पे तेरह इंच पे लगाया, एक इंच यहाँ पे लेंगे, ऐसे करके ये तीरे का निशान हो गया। अब देखिए जब हम इसमें प्लेट डालेंगे तो यहाँ पे देखिए हम इसको डबल करके एक इंच ले लेंगे। एक इंच लेने के बाद जैसे अभी हम यहाँ पे टक्स का निशान लगा लें, ये हमारा टक्स का निशान हो गया साढ़े नौ इंच पे। अब हम यहाँ पे प्लेट डालेंगे तो देखिए ये हमारी प्लेट है, ये तो सिंपल प्लेट है। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे और दो इंच की दूरी रखनी है हमें प्लेटों में, दो दो इंच की दूरी इस तरीके से। तो देखिए जब हम ये प्लेट डालेंगे तो यहाँ से हमारी लंबाई कम होगी, तो यहाँ पे जब हम प्लेट डालेंगे ना तो इसको हमें ऐसे करके डबल करके एक इंच लेना है और कम करते हुए सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा ये एक इंच कम हो जाएगा, यहाँ पे एक इंच कम हो गया, आधा इंच यहाँ पे कम हो जाएगा, तो डेढ़ इंच यहाँ पे कम हो जाएगा, फिर आधा इंच यहाँ पे कम हो गया तो दो इंच कम हो गया। आप आराम से यहाँ पे दो इंच का तीरा लगा सकते हैं। तो इस तरीके से जब हमारी चेस्ट हैवी है और लंबाई हमारी कम है तो हमें इस तरीके से बनाना है ब्लाउज को, क्योंकि अगर हम यहाँ पे बारह इंच पे निशान लगाते हैं तो फिर सीना भारी है हमारा, फिर तीरा ऊपर की साइड जाएगा। अगर आप यहाँ पे बारह इंच पे कटिंग करेंगे, फिर आप इसको प्लेट भी डालेंगे, यहाँ पे भी सिलाई लगाएंगे तो ये तीरा आपका ग्यारह साढ़े दस इंच ऐसे रह जाएगा, क्योंकि यहाँ पे भी सिलाई लगाएंगे। तो यही तरीका है, अगर आपकी लंबाई तेरह इंच की है तो आपको तीरे का निशान यहाँ पे तेरह इंच का लगाना है और फिर आपको एक इंच यहाँ पे इसको डबल करके प्लेट डालनी है और आधा इंच आपका यहाँ पे जाएगा, आधा इंच यहाँ पे जाएगा, तो आपको दो इंच का तीरा यहाँ पे आराम से आ जाएगा। और यहाँ पे आ जाएगा आपका तीन इंच का, क्योंकि एक इंच का आपने यहाँ पे शेप दिया है।
यहाँ पे हमें आराम से तीन इंच पे हम यहाँ पे एक निशान लगा लेंगे, ये हो गया, और दो इंच पे यहाँ पे हो गया, ये आ जाएगा हमारा छोटा तीरा। तो लंबाई के हिसाब से हमें तीरे का भी निशान लगाना है। अब देखिए बात करें चेस्ट कम, बत्तीस चेस्ट है तो आप यहाँ पे बारह इंच पे निशान लगा सकते हैं। बारह इंच पे अगर आप चेस्ट बत्तीस है तो, क्योंकि बत्तीस चेस्ट का सीना कम रहेगा, छोटा सीना रहेगा, तो आप बारह इंच पे निशान लगा सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे प्लेट आधा इंच, इसमें ज्यादा हैवी प्लेट नहीं डलेगी, बत्तीस चेस्ट है तो उसमें तो आपको कम ही लेना है यहाँ पे, क्योंकि अगर आप यहाँ पे एक इंच लेंगे तो फिर वो पप ज्यादा आ जाएगा, फिर पप ज्यादा आ जाएगा तो फिर आगे से फिटिंग खराब हो जाएगी। यहाँ पे अगर आपने पप ज्यादा कर दिया तो फूला फूला सा रहेगा, तो फिर अगर बत्तीस चेस्ट है तो आपको यहाँ पे आधा इंच ही लेना है। तो इस तरीके से हम ब्लाउज को तैयार करते हैं अगर चेस्ट कम है तो। अब मैंने आपको तेरह इंच की जो लंबाई है उसके बारे में बताया। अब मैं आपको एक सिंपल और आसान तरीका बताऊंगी कि चेस्ट हैवी है तो हमें कितने कितने इंच पे लगा सकते हैं हम तीरे का निशान। तो यहाँ पे देखिए हमने एक इंच बड़ा रखना है क्योंकि पीछे की लंबाई भी हमें, उसके बाद भी हमें एक इंच बड़ा लेना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा कपड़ा साढ़े चौदह इंच है और डेढ़ इंच हमने यहाँ पे निशान लगा दिया। उसके बाद भी हमें आगे का पल्लर एक इंच बड़ा लेना है क्योंकि जब हम इसमें प्लेट डालेंगे ना तो ये छोटा बड़ा होता है, तो आगे का तो हमेशा आपको एक या डेढ़ इंच बड़ा ही लेना है। और इसके बाद देखिए हमें इसको ऐसे करके डबल करना है, बराबर करके। अब हम यहाँ पे लेंगे पाँच इंच शोल्डर, छः इंच लेंगे आरुमल, आधा इंच यहाँ पे ऐसे गोलाई, दो इंच की गले की चौड़ाई, सात इंच गले की लंबाई। अगर आप चाहें तो छः इंच का रख सकते हैं क्योंकि ये चालीस चेस्ट है ना, तो उसने बोला है मेरा गला सात इंच का रखना, लेकिन मैंने चौड़ाई दो इंच की रखी है। तो सबसे पहले आप एक बात का ध्यान रखें, जब भी आप निशान लगाएं तो ये खुली वाली साइड में लगाएं आरुमल का निशान, बंद वाली साइड में आपको गले का निशान लगाना है। तो यहाँ पे देखिए हम पहले गले की कटिंग करेंगे और यहाँ पे जुड़ा हुआ है इसको अलग करेंगे और इस पे पीछे का पल्लर है इसको निकालेंगे। अब आगे के पल्लर में हमें तीरे का निशान लगाना है। तो देखिए हैवी चेस्ट है हमारी, तो हम यहाँ पे निशान लगाएंगे साढ़े तेरह इंच पे, क्योंकि चेस्ट के हिसाब से हमें निशान लगाना है साढ़े तेरह इंच पे। एक इंच हमने यहाँ पे लिया इसको हमें अब ऐसा तो नहीं है कि मैं आपको गलत बताऊंगी फिर ये कपड़ा भी मेरा खराब हो जाएगा। जो भी चीज़ है वो मैं आपको खुल के बताती हूँ। अब आधा इंच मुझे यहाँ पे आरूमल का ध्यान से कटिंग करना है कि झोल ना आए, ये जरूरी है हर साइज के ब्लाउज में। अब देखिए मैंने आपको बताया ना कि मेरी जो ब्लाउज की लंबाई थी वो चौदह इंच की थी और मैंने तीरे का निशान साढ़े तेरह इंच पे लिया है। आप लोग भी सिल के देखिए, जब आपको पता चलेगा कि ये छोटा होता है। जब आप यहाँ पे प्लेट डालेंगे ना तो ये छोटा हो जाएगा, हमारा तीरा यहाँ पे आराम से आ जाएगा दो इंच का, यहाँ पे दो इंच, यहाँ पे तीन इंच, क्योंकि जब हम प्लेट डालेंगे ना तो वो छोटा हो जाएगा। अब यहाँ पे हमें टक्स का निशान लगाना है दस इंच पे। अब चेस्ट है हमारी चालीस, तो दस इंच का ही लगेगा। अब हमें अपना फिटिंग का कपड़ा निकालना है दस इंच, ये हमारा फिटिंग का कपड़ा है। अब दस इंच का आधा करेंगे तो पाँच इंच, ये हमारा हो गया पाँच इंच यहाँ से। अब देखिए जब हम इसमें पफ डालेंगे ना तो यहाँ पे भी हमें एक इंच लेना है और यहाँ पे भी एक इंच। इससे क्या है हमारा पफ अच्छा आएगा। अगर आपको कम पफ चाहिए तो आप यहाँ पे कम भी ले सकते हैं, आधा इंच भी ले सकते हैं, वो आपके ऊपर है कि कितना आपका सीना है। तो देखिए यहाँ पे हमें तीरे का विशेष ध्यान रखना है कि चेस्ट हमारी कितनी भी हो, हमें तीरा तेरह इंच पे, साढ़े तेरह इंच पे, अगर लंबाई ज्यादा है और सीना हैवी है तो हम यहाँ पे चौदह इंच पे भी निशान लगा सकते हैं। चेस्ट के हिसाब से हमारा निशान लगेगा। कम से कम हमारा तीरा तेरह इंच पे तो होना ही चाहिए। तो देखिए यहाँ पे हम दो दो इंच की दूरी रखेंगे प्लेटों में, इस तरीके से दो इंच की दूरी यहाँ पे भी और एक निशान हमारा यहाँ पे आएगा, ठीक है। अब देखिए जैसे चेस्ट के हिसाब से मैंने आपको बताया है तीरा, तो अगर आपकी तेरह इंच की लंबाई है तो भी आपको तेरह इंच का ही तीरे का निशान लगाना है, क्योंकि जब आप यहाँ पे प्लेट डालेंगे तो तीरा ये छोटा हो जाएगा ऊपर का, और यहाँ पे भी डालेंगे तो ये छोटा हो जाएगा। तो आप हर साइज के ब्लाउज की इसी तरीके से कटिंग करें और स्टिचिंग करें। आपको डरना नहीं है कि तेरह इंच पे हम निशान लगाएंगे तो कैसे आएगा। अगर देखिए यहाँ पे आपको लग रहा है सीना कम है तो आप साढ़े बारह इंच पे निशान लगा लें। बत्तीस चेस्ट है, अगर आपकी लग रहा है कि सीना छोटा है हमारा, बत्तीस चेस्ट है, तो आप साढ़े बारह इंच पे लगा सकते हैं। लेकिन जहां तक है आपको तेरह इंच पे ही निशान लगाना है तीरे का। अगर हैवी चेस्ट है तो साढ़े तेरह इंच, चौदह इंच पे भी लगा सकते हैं। इससे क्या है कि हमारा तीरा ऊपर की साइड नहीं जाएगा, एकदम बराबर सीने के नीचे आएगा। तो जो ब्लाउज की जो फिटिंग होती है वो यही होती है कि तीरा हमारा सीने के नीचे जाए, ना कि सीने के ऊपर आए। तो यहाँ पे देखिए जो भी तीरे की जो आपको प्रॉब्लम थी वो मैंने आपको बताई है। जो भी कुछ आपको पूछना है तो प्लीज नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। इससे क्या है मुझे पता चलता है कि आप लोग क्या सीखना चाहते हैं। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज मेरी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, प्लीज मुझे सपोर्ट कीजिए। और जो नए लोग हैं वो हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे क्या है जो भी हमारी नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।